हेलो दोस्तो, नमसकार, मेरे यूटीब चेनल में आप तमाम किसान और तमाम बैपारी भायों का स्वागत है मैं बता दू नौरातरी बात, पीयाज में जबरदस्त उठाल नौरातरी खतम होते ही, पीयाज में जबरदस्त उठाल आएगी किसानों के लिए ये खुश खबरी है पूरे वीडियो देखने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और एक लाइक जरूर करें और पूरे वीडियो को देखें चलिए ये निूज हम देख लेते हैं नौरात्री बात प्याज में जबरदस्त उचाल देखें ये हैं उनियोन प्रींज जो अच्छी खबर है दस रूपय परती किलो तक सस्ता हुआ प्याज नौरात्र खतम होते ही बढ़ेंगी मांग ये हैं 27 अक्टूबर की ये खबर और ये देखिए केंदर सरकार के दखल के बाद प्याज के भाव घटे हैं इन दोर में मंगलवाल को प्याज का थोक भाव में 5-8 रूपय की गिरावट देखी गई है नौरात्री बाद खुदरा सबजी मंडी में यह गिरावट 10 रूपय परती किलो तक देखी गई बावजूद इसके नौरात्री खतम होने के बाद प्याज की मांग बढ़ेगी मैं बता दू पहले भी मैं बता दिया हूँ कि नौरात्री बाद खतम होते ही प्याज का दाम जरूर बढ़ेगी आखिर नौरात्री बाद प्याज घटी क्यों प्याज का थोक बैपारी के मुताबिक सहर में उम्मदा क्वालिटी के प्याज का थोक भाव 42 से 43 रूपय परती किंटर किलो रह गया घट गया नवरातरीबाद, एबरेज क्वालिटी का प्याज 32 से 32 रुपे परती किलो भी का, कुछ कमजोर क्वालिटी का प्याज 15 से 17 रुपे भी का, अस्थानिय मंडी में 40 से 50 हजार कटे प्याज की आवक हुई है देखें, मैं बता दूँ कि 40 से 50 हजार कटे आ रहे हैं, सरकार का कुछ दवाव है जिसके कारण नवरातरीबाद प्याज घटा हुआ है, लेकिन कुछ दिनों बाद प्याज में जबरदस्ट उच्छाल आएगा ये 100% गरांटी की प्याज में उच्छाल जबरदस्ट आएगा, नवरातरीख खतम होते हुए ही बढ़ेगा इसमें सरकार का कुछ दखल हुआ जिससे प्याज का दाम घटा है नवरातरीबाद, लेकिन कुछ दिनों के बाद प्याज में जबरदस्ट उच्छाल आएगा तो किसान भायों आप लोग हाबर आए नहीं, प्याज घट गया घट गया ये है जो जमाखोर प्याज को रखे थे, उनके उपर एकसंद सरकार ने लिया, जिसके कारण सारे प्याज निकाल रहे हैं जमाखोर यही कारण है कि प्याज में आवक बहुत जादा आ रहा है और प्याज का दाम घटा हुआ है, लेकिन कुछ दिनों के बाद प्याज में जबरदस्ट उच्छाल देखने को मिलेगा, दिसंबर में आप अपना प्याज बेचिएगा, 80-90 रुपे के पार बिकेगा, ये 100% गर